Hey student, welcome once again. प्यारे बच्चों को मैं थोड़ी एनसीईआरटी की चैप्टर नंबर 13 कंप्लीट कर रहा था, जो कि बहुत लंबा चैप्टर था। जैसे आपका ये चैप्टर नंबर 3 है ना, वैसे ही वो बहुत लंबा चैप्टर था, इसीलिए हम लोग को rs Aggarwal में थोड़ा सा लेट हो गया। बाकी चिंता मत करो, अब हम लोग जल्दी जल्दी rs Aggarwal की चैप्टर्स भी कंप्लीट करेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ। और ये वाले वीडियो में मैं आपको exercise 3b का 1, 2 और 3 क्वेश्चन को सॉल्व करना सिखाऊंगा। और जैसे जैसे मैं आगे की वीडियोज़ बनाऊंगा ना, तो उन वीडियोज़ का लिंक भी आपको ढूंढने की जरूरत नहीं है। सिंपली आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ All Videos of Chapter 3 के नाम से एक लिंक दिया हुआ रहेगा, उसमें क्लिक करोगे ना तो आपको इस चैप्टर के सारे के सारे वीडियोस एकदम एक साथ मिल जाएंगे, आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर ये ध्यान रखना कि जो हमारा exercise 3b है ना, इसमें आप मैक्सिमम जो क्वेश्चन देखोगे, यहाँ पर देखो आपको बीच में माइनस की साइन दिख रही है ना, ये आपको कौन सा फॉर्मूला से बनेगा पता है? A square minus B square वाला, जो आपने क्लास 7 में पढ़ा था, A square minus B square equal to A plus B and A minus B. आइए कैसे उस फॉर्मूला से बनाना है मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। सबसे पहले अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आए ना, तो आप पहले क्वेश्चन को देखो और समझो कि वहाँ पर फॉर्मूला कौन सा लग रहा है। तो आप यहाँ पर साफ साफ देखिएगा कि ये हमारा ए स्क्वायर टाइप से बना हुआ है और ये बी स्क्वायर बना हुआ है और बीच में माइनस की साइन है। तो फॉर्मूला हमारा ये होता है, देखो A square minus B square equal to A plus B या फिर ए माइनस बी, ये दोनों चीज़ें होती हैं। और या फिर यहाँ पर मैं ये बोल रहा था कि जैसे ए माइनस बी का स्क्वायर क्या हो ना, वैसे कई बार इसको फॉर्मूला के टर्म पे एक्स स्क्वायर भी करके दिया रहता है इस टाइप से। देखो X square minus Y square equal to X plus Y और एक्स माइनस वाई, ऐसे करके भी दिया रहता है। ठीक है, तो कोई इसमें कंफ्यूज मत होना कि सर आपने तो ए वाला बताया है, हमने एक्स वाला पढ़ा है, तो दोनों सेम सेम चीज़ें हैं, बस वहाँ पर वेरिएबल के तौर पर यहाँ पर ए रखा जाता है और यहाँ पर एक्स रखा जाता है। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करना है, तो यहाँ पर आपको एक्स का स्क्वायर तो दिखेगा, लेकिन 9 में स्क्वायर लगा हुआ है क्या? नहीं है, ये तो केवल जो स्क्वायर है वो केवल एक्स का है। तो हमको क्या करना है, फैक्टराइज करने के लिए इस 9 का भी स्क्वायर बनाना है। तो 9 किसका स्क्वायर है जल्दी बताओ। सिंपल, बहुत अच्छी बात, 9 जो होता है हमारा 3 का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसको 3x पूरे का स्क्वायर कर देंगे। तो देखो यहाँ पर हमारा एक्स का स्क्वायर था वो तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर हमने लिखा है। तो ये जो स्क्वायर है वो एक्स का भी हो गया और ये स्क्वायर अब 3 का भी हो गया, 3 का स्क्वायर 9, एक्स का स्क्वायर ये वाला। उसी तरीके से इधर कर देंगे, 16 है तो ये 4 का स्क्वायर होता है, तो ये हो जाएगा हमारा 4y का स्क्वायर। तो ये हमारा पूरा पूरा जो हो गया, ये हमारा x बन गया पूरा, या फिर इसको आप कंप्लीट a कह सकते हो और इसको कंप्लीट b कह सकते हो। ठीक है, तो अब यहाँ से हम लोग फॉर्मूला के टर्म पे इसको लिख देते हैं। ये हमारा a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर हो गया, तो a plus B हो जाएगा, यानी कि 3x प्लस में 4y हो जाएगा। उसी तरीके से a माइनस बी हो जाएगा, तो a हमारा 3x है और माइनस में हमारे पास ये 4y है, यही हमारा b है। तो a प्लस बी और a माइनस बी फैक्टराइज हो गया। देखा कितना सिंपल था। चलिए जल्दी से जो आगे के क्वेश्चन है उनको सॉल्व करते हैं। तो देखो ये हमारा सेकंड नंबर का क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें 25 बाई फोर एक्स स्क्वायर माइनस में 1 बाई नाइन वाई का स्क्वायर दिया हुआ है। तो एक्स और वाई की स्क्वायर तो है, हमको क्या करना है, ये जो नंबर है कांस्टेंट है, इनका अपने को स्क्वायर बनाना है। तो जो 25 है वो किसका स्क्वायर होता है? सिंपल, वो 5 का स्क्वायर होता है। उसी तरीके से जो 4 है वो हमारा 2 का स्क्वायर होता है। तो इसको मैं इस तरीके से देखो लिख सकता हूँ ना, ये मैं बड़ा ब्रैकेट कर देता हूँ, छोटे ब्रैकेट के अंदर में हमारा 25 की जगह आप 5 कर दो, ठीक है, एक सेकेंड, ये 5 हो गया, डिवाइड बाई में ये 4 कर दो, अरे यार रुको एक सेकेंड, गलत हो गया। देखो यहाँ पर हम लोग को ट्वेंटी फाइव क्या बोला मैंने आपको कि ये फाइव का स्क्वायर होता है और ये टू का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर अपन फाइव करेंगे डिवाइड बाई टू करेंगे और ये एक्स को भी ले लेंगे ब्रैकेट के अंदर इस तरीके से, और ये स्क्वायर हो जाएगा। बाहर आप चाहो तो बड़ा वाला ब्रैकेट लगा भी सकते हो, नहीं लगाओगे तो भी चलेगा। उसके बाद माइनस की साइन है, माइनस की साइन लगा लेते हैं। वन किसका स्क्वायर है, तो वन जो होता है वो वन का ही स्क्वायर होता है। वन का स्क्वायर कर लो, वन का क्यूब कर लो, आपका आंसर वन ही आएगा। तो हम लोग वन को वन ही रहने देते हैं, ठीक है। डिवाइड बाई में जो हमारे पास नाइन है वो थ्री का स्क्वायर होता है, जैसे कि मैंने पीछे बताया आपको। तो यहाँ पर ये हमारा थ्री हो जाएगा और ये वाई का आप वाई रहने दो और पूरे का स्क्वायर बना दो। तो बस अब ये हमारा A square minus B square के टर्म पे आ गया। अब इसको आप फैक्टराइज करके आंसर लिख दो, जैसे यहाँ पर हमने लिखा था। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा five by two x plus में वन बाई थ्री वाई, ये हमारा ए प्लस बी हुआ। अब उसी तरीके से ए माइनस बी कर दो, तो ये हो जाएगा five by two x minus में वन बाई थ्री वाई। ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। सिंपल से क्वेश्चन है, केवल आपको फैक्टराइज करना है, अपनी आंख खुली रखनी है। जो हमारा फैक्टराइज वाला क्वेश्चन रहता है ना, उसमें बस ये देखना रहता है कि वहाँ पर कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होने वाला है। अगर आपने वो समझ लिया तो आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। और उसको समझने का सिंपल तरीका है प्रैक्टिस, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही आसान होगा। चलिए थर्ड वाला क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व करते हैं। तो देखो ये हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, 81 दिया हुआ है। 81 आपको पता ही है 9 का स्क्वायर होता है, नाइन नाइन जा 81 होता है। उसी तरीके से 16 है जो कि पहले भी आ चुका है, तो 16 4 का स्क्वायर होगा। चलो जल्दी से सॉल्व कर लो। 81 को आप कर दो 9 का स्क्वायर माइनस में, और यहाँ पर इक्वल नहीं लगाया था मैंने, छोड़ो उसको। अब ये हमारा 16 है तो 16 हो जाएगा 4 का स्क्वायर, और ये x पहले से है तो दोनों को आप ब्रैकेट में कर लो और, और एक स्क्वायर कर दो, ताकि ये जो स्क्वायर है वो x का भी हो जाए जो कि पहले दिया हुआ था, और ये स्क्वायर जो है 4 का भी हो जाए, ताकि 4 4 जो हमारा 16 हो जाए, ठीक है। तो बस ये हमारा A square minus B square बन गया। कर दो इसको ए प्लस बी यानी कि 9 प्लस में फोर x, A plus B हो गया। उसी तरीके से ए माइनस बी यानी कि 9 माइनस में फोर एक्स। चलिए यहाँ पर हमारा वीडियो होता है कंप्लीट। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बहुत सारे क्वेश्चन हैं, जल्दी जल्दी वीडियो बनाना है और आपको जल्दी जल्दी समझना है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो का लिंक मैंने आपको बता ही दिया कहाँ पर मिलेगा। Thank you for watching.